नमस्कार, मैं हूं praveen gautam। दोस्तों, UP पुलिस के एक एक्शन ने इकोसिस्टम के नफरती चिंटुओं में हड़कंप मचा दिया है। पोस्ट डिलीट होने लगे हैं। आपको याद होगा कि पीएम modi और BJP को वोट ना देने पर UP वालों को, खास तौर पर अयोध्या वालों को जमकर कोसा गया। अनेक वीडियो पोस्ट की भरमार लग गई और कोसने वालों में पत्रकार भी कई शामिल थे, IT cell के नफरती चिंटू भी शामिल थे। और जैसे ही UP पुलिस ने इस मामले को लेकर पहली गिरफ्तारी की, पोस्ट डिलीट होना शुरू हो गई। पूरी कहानी आपको बताते हैं। इन दो लोगों को गिरफ्तार किया गया है। एक की शक्ल आपने पहले देखी होगी, ये daksh chaudhary हैं जो कन्हैया कुमार को थप्पड़ मारने पर फेमस हुए थे, कोशिश करने पर ठीक से मार नहीं पाए और पब्लिक ने इनकी जबरदस्त सुताई कर दी थी। तो अब इस मामले में गिरफ्तारी की गई है और ये अनु चौधरी हैं, दोनों को गिरफ्तार किया है UP पुलिस ने। और किस मामले में गिरफ्तार किया गया है देखिए आप, अयोध्या में BJP की हार पर गाली देने वाले युवक गिरफ्तार, कन्हैया कुमार को भी मारा था थप्पड़। और ये खबर है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर गुरुवार को कार में बैठे दो युवकों का वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें daksh chaudhary नाम का युवक अयोध्या में भाजपा की हार से नाराज होकर स्थानीय लोगों को गाली देते और धार्मिक भावना भड़काते दिखा। तो ये गाली दी जा रही थी कि जो राम को लाए हैं और उनको भी वोट नहीं दिया, इस तरह की बात की आगे खबर देख सकते हैं। अयोध्या में भाजपा प्रत्याशी की हार से नाराज हिंदू रक्षा दल के दो युवकों ने लोगों को गद्दार बताया है। वीडियो में दोनों युवक लोगों को गंदी गंदी गालियां देते भी नजर आए। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वीडियो वायरल होने के बाद और टीला मोड़ पुलिस ने मामले का संज्ञान लेकर दोनों को गिरफ्तार कर लिया है। दोनों दिल्ली में कांग्रेस प्रत्याशी कन्हैया कुमार को थप्पड़ मारने की घटना से चर्चा में आए थे। पुलिस ने दोनों पर धार्मिक भावना भड़काने और गाली गलौज का मुकदमा दर्ज किया है। और क्या वो वीडियो था दोस्तों, ये वीडियो था, गाड़ी में, अ, बैठकर ये वीडियो बनाते हैं। इसको लेकर बहुत सारे लोगों ने जब पुलिस से एक्शन की मांग की तो आखिरकार UP पुलिस ने एक्शन लिया है। और इसके लिए हम, अ, डीएसपी सिद्धार्थ की भी तारीफ करेंगे जिन्होंने इस पूरे मामले पर एक्शन लिया है। डीएसपी सिद्धार्थ ने क्या कहा इस पूरे मामले को लेकर, जरा सुनिए।
आज दिनांक 6 जून 2024 को सोशल मीडिया के माध्यम से वायरल हो रही एक वीडियो प्राप्त हुई, जिसमें मतदाताओं की धार्मिक भावना को आहत करने की नीयत से टिप्पणी, अभद्र टिप्पणी की गई है। इसके आधार पर तत्काल ही संज्ञान लेते हुए थाना टीला मोड़ पर अभियोग पंजीकृत कराया गया एवं दोनों नामजद अभियुक्तों को पुलिस हिरासत में ले लिया गया है। आवश्यक विधिक कार्यवाही प्रचलित है।
तो गिरफ्तार करके अब जो है विधिक कार्रवाई की जा रही है। Ghaziabad Police ने एक्शन लिया है तो डीएसपी साहब को सलाम है कि कम से कम कई बार अपील करने के बाद अनेकों ऐसे मामलों में जब कोई एक्शन नहीं हो पाता तो इस मामले में Ghaziabad Police ने एक्शन लिया है। और दोस्तों, हड़कंप कैसे मच गया है, एक गिरफ्तारी ने क्या कर दिया है, मैं आपको दिखाता हूं।
ये पोस्ट किया था चंदन शर्मा ने। चंदन शर्मा ऐसी पोस्ट करते रहते हैं, कई बड़े-बड़े एंकर भी इनको फॉलो करते हैं। क्या इनमें काबिलियत है समझ नहीं आता। जो देश के प्रतिष्ठित एंकर जो मानते हैं अपने आप को, वो भी इनको फॉलो करते हैं। कई बीजेपी के बड़े नेता भी फॉलो करते हैं ट्विटर पर। इन्होंने अयोध्या वालों के आर्थिक बहिष्कार की बात की थी। अयोध्या में प्रभु श्री राम के दर्शन करने वाले सभी भक्तों से विनम्र निवेदन है, सरयू नदी में स्नान करने के बाद सीधे रामलला के दर्शन करने जाएं। अयोध्या में कुछ भी खरीदारी करने की आवश्यकता नहीं है। प्रसाद भी अपने घर से लेकर जाएं, वहां चढ़ाने के बाद सीधे घर वापस आ जाएं। रामद्रोहियों को भी एहसास होना चाहिए कि उन्होंने कितना बड़ा अपराध किया है। अयोध्या में दुकानदारों से कुछ भी खरीदना इन रामद्रोहियों को मजबूत बनाने के समान है। तो अयोध्या वालों के आर्थिक बहिष्कार की अपील कर रहे थे, लेकिन जैसे ही गिरफ्तारी हुई तो चंदन शर्मा रणछोड़ दास बन गए, पोस्ट को डिलीट कर दिया। बहुत बड़ी बड़ी फेंका करते थे, अगर इतना दम है तो पोस्ट बनाए रखते, लेकिन डर इस बात का है कि UP पुलिस उनके घर भी ना पहुंच जाए। और इसे लेकर अशोक कुमार पांडे वरिष्ठ इतिहासकार क्या कहते हैं, अयोध्या वालों का तो कुछ नहीं बिगड़ेगा, गुजरातियों ने जो नई नई दुकानें सजाई हैं बंद हो जाएंगी, लैंड डेवलपर्स ने जो करोड़ों का कमीशन दिया है वो भी डूब जाएगा, अयोध्या में हजार साल से गूंजता है जय सिया राम गूंजता रहेगा। तो ये चंदन शर्मा जैसे लोगों को आईना दिखा रहा है कि वहां पर जो बाजार सजा है वो अयोध्या वालों का ही नहीं है। और दोस्तों अयोध्या वालों ने कितने वोट से हरा दिया? अगर विरोध में वोट पड़ा तो पक्ष वालों ने भी वोट दिया, वहां दुकान वालों ने भी पीएम modi को वोट दिया होगा। लेकिन नफरत लोगों को कैसा अंधा कर देती है। अब हिंदुओं के बहिष्कार की भी बात की जा रही है। जो वहां दुकान सजा कर बैठे हैं वो भगवान राम में तो आस्था रखते होंगे ना। पीएम modi भगवान नहीं है, भगवान राम भगवान है। कोई व्यक्ति किसी को भी वोट दे सकता है। अयोध्या वालों याद रखना, किस पार्टी के IT cell के चिंटू आपको अपमानित कर रहे हैं, आपको क्या कुछ कहा जा रहा है। क्या इंसान को ही अब भगवान मान लिया जाए? अगर किसी दूसरी पार्टी को वोट दे दिया तो क्या वो हिंदू नहीं है? लेकिन कैसे हिंदुओं को अपमानित किया जा रहा है दोस्तों। और पत्रकार भी इसमें शामिल है। दीपक चौरसिया क्या लिखते हैं, मां सीता का श्राप लगा तब अयोध्या उजाड़ हो गया था, लेकिन अब तो रामलला अपनी जन्मभूमि पर लौट आए। विकास की हर संभव कहानी अयोध्या की धरती पर लिखी जाने लगी थी। पर्यटक आ रहे थे, रोजगार के नए अवसर उभरने लगे, अयोध्या की अर्थव्यवस्था मजबूत होने लगी। विश्व भर से सनातनियों की नजर अयोध्या को देखती है। क्या नाराजगी थी कि आखिर जो राम को लाने वाले के गले जीत की माला ना डाल सके। मतलब राम को लाने वाले, मतलब भगवान राम को आखिरकार कौन ला सकता है? ये सवाल दीपक चौरसिया जैसे लोगों से कितनी बार किया जाएगा। आगे क्या लिखते हैं, अपने दिन पलटने को लेकर ही वोट कर देते, आखिर क्यों दिए सबको मौका ये कहने को कि भगवान राम अपनों से ही हारे थे। घर अगर अवैध होंगे तो टूटेंगे, चाहे वो अयोध्या में हो या कहीं और। कैसे मुक्ति पाएंगे इससे? आज अयोध्या की हार ने दिल तोड़ दिया। पत्रकार की जगह बीजेपी कार्यकर्ता अपने बायो में लिख लेना चाहिए दीपक चौरसिया जैसे लोगों को। तो खुद को पत्रकार कहने वाले दीपक चौरसिया भी अयोध्या के मतदाताओं को कोस रहे हैं कि जो राम को लाए हैं उनको वोट नहीं दिया। बताइए भगवान राम को कौन ला सकता है? और एक और बात करें कि घर अगर अवैध होंगे तो टूटेंगे ही।
अरे भैया, बहुत सारे बीजेपी के नेताओं पर भी आरोप लगते हैं, कई अवैध प्लॉटिंग के आरोप लगते हैं। अयोध्या में भी कैसे कैसे आरोप नहीं लगे। उन पर मुद्दा बनाने की बजाय, लोगों का दर्द दिखाने की बजाय कि घर दुकान जब जाती है, थोड़ी थोड़ी कीमत देकर लोगों की दुकानें ले ली गई, आज वो रो रहे हैं। तो रोटी रोजगार भी बड़ा मुद्दा होता है। लोग भगवान राम में आस्था रखते हैं, किसी नेता में नहीं। ऐसा नहीं है कि किसी ने राम का मंदिर बना दिया तो उसके बाद कुछ भी करते रहे। क्या वाकई सारे बीजेपी के नेता ईमानदार हैं? जनता की कोई नाराजगी होगी ना, तब तो वोट नहीं दिया। तो असल मुद्दों पर बात करने की बजाय यूपी वालों को, अयोध्या वालों को कोसा जा रहा है। दोस्तों, ये किस तरह की राजनीति है? ये वो राजनीति है जो सालों से हो रही है, जिसमें सवाल पूछने वालों को बदनाम किया जाता है, आंदोलन करने वालों को आंदोलनजीवी कहा जाता है, तरह तरह की तोहमत लगाई जाती है और अब वोट ना देने पर भी तोहमत लगाई जाने लगी है। मतलब कमाल का रामराज आ गया है, जहां भगवान राम से बड़ा शायद एक नेता को मान लिया गया है कि अगर उसको वोट नहीं दिया तो आप रामद्रोही हो गए। मतलब ये किस तरह का लॉजिक है? हिंदुओं के आर्थिक बहिष्कार की भी बात की जा रही है। अच्छी बात यह है कि पहली गिरफ्तारी हुई है, पोस्ट डिलीट होने लगे हैं, हेकड़ी सारी निकल गई है। उम्मीद है कि आगे भी अगर कोई ऐसी नफरत फैलाता है तो यूपी पुलिस एक्शन लेगी, क्योंकि अगर कानून अपना काम करने लगे तो ऐसे नफरती चिंटुओं पर ब्रेक लग सकता है। कोई ये नहीं मानेगा कि किसी नेता को थप्पड़ जड़ने के बाद कोई गिरफ्तारी नहीं होगी। हालांकि दक्ष चौधरी कन्हैया कुमार को थप्पड़ जड़ने के बावजूद बाहर फिर रहे थे, लेकिन मतदाताओं को गाली देना थोड़ा भारी पड़ गया। अब गिरफ्तारी हो गई है, उम्मीद है कि बाकी लोगों को भी सबक मिलेगा। आप इस तरह की नफरती राजनीति के बाजार को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स पर अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।